Hi everyone, very good evening. आप सभी लोग को मेरा नमस्कार। एक बार बच्चे आप जल्दी से बता दीजिए, क्या आप सभी लोग को मेरी आवाज़ सुनाई पड़ रही है? जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल के ऊपर पढ़ लिया होगा कि मेंस के Safe Score के ऊपर आज मैं बात करने वाला हूं, ठीक है। एक बार पहले तो आप मुझे ये कंफर्म कर दीजिए मेरी आवाज़ सुनाई आपको पड़ रही है, उसके बाद हम इस session को शुरू करेंगे, क्योंकि इस session को आ, मतलब ये थोड़ा पेचीदा session होने वाला है। कारण ये है कि भाई कि सारे बच्चों का एक ही सवाल है, वो सवाल ये है, और बहुत सारे लोग इस पर ट्रॉल करना भी शुरू कर देते हैं कि अभी मेंस का पेपर नहीं हुआ और आप मेंस का Safe Score बता रहे हो, है ना। वो सारी चीज़ों को मैं क्लियर करूंगा एक एक करके। एक बार सारे लोग प्लीज़ मुझे बता देंगे आप लोग को मेरी आवाज़ सुनाई पड़ रही है, ठीक है। चलिए जी, देखिए मैं आप लोगों से ना कुछ बातें पहले मेरी ध्यान से आप सभी लोग सुनिएगा। पिछली बार भी मैंने इसके ऊपर एक वीडियो की थी और वो वीडियो के नीचे आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे कॉमेंट किए थे, जिसके लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद। लेकिन मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ पहले वो चीज़ आप समझने की कोशिश करो। आप कुछ मैं बोलूँगा कुछ और, आप सुनोगे कुछ और, आप उसको मिस इंटरप्रेट करके कंक्लूजन निकालोगे कुछ और। तो पहले तो जो मैंने SSC CGL 2022 प्री का एग्ज़ाम हुआ था, मैंने उसके लिए कट ऑफ के ऊपर एक वीडियो बनाई थी। वो जो कट ऑफ वाली अपनी वीडियो थी, जरा मैं आप सभी लोग को पहले उसको दिखाना चाहूँगा। दिखाना मैं इसलिए चाहूँगा क्योंकि जो अपना प्रेडिक्शन किया था मैंने ना, वो एकदम करेक्ट प्रेडिक्शन आया था, ठीक है। मतलब कुछ मार्क्स के बस डिफरेंस हैं। अगर मैंने जब CGL प्री का प्रेडिक्शन किया था और मार्क्स बिल्कुल लगभग लगभग सेम आए थे, तो जो मैं मेंस टू के लिए करने वाला हूं, यानी ये आपका मेंस होने वाला है, सॉरी मैं कह रहा हूं मेंस टू, जो मेंस का पेपर होने वाला है उसके लिए जो अपन प्रेडिक्शन कर रहे हैं किस बेसिस पे करेंगे, उन सारी चीज़ों के बारे में मैं आप लोगों के साथ चर्चा करूंगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखिएगा जो मैंने प्रेडिक्शन किया था CGL प्री के लिए।
अब आते हैं कट ऑफ पे। अगर आप जब हम लोग बात कर रहे हैं कट ऑफ का, देखो कौन सा ऐसा कैंडिडेट है कि जो मेंस में के लिए वो तैयारी कर सकता है। बच्चे यही सोच रहे हैं कि सर कट ऑफ कितना जाएगा, अगर एक बार ये पता चल जाए कि भाई कट ऑफ हम क्लियर कर पा रहे हैं, हम SSC CGL प्री क्वालिफाई कर पा रहे हैं, तो हमें जाना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं भाई इस बात है, मैं लगभग लगभग बता रहा हूं, टेन उसका दस गुना टेन टाइम्स या उसका फिफ्टीन टाइम्स, ठीक है, वो क्या करती है, कैंडिडेट्स को बुलाती हैं, ठीक है।
देखिएगा,
जैसे कहने का मतलब पांच लाख समथिंग ओबीसी की सब प्रीवियस एससी
अब देखिएगा आप सारे लोग ध्यान से ये देखिएगा, जब मैंने गौर से सुनिएगा मैं बताना क्या चाहता हूं। मैंने ये SSC CGL 2022 के Safe Score के ऊपर एक मैंने वीडियो बनाई थी और इस वीडियो के अंदर मैंने प्रेडिक्शन किया था, मतलब जो भी आपका सीजीएल का प्री हुआ है 2022 का, इसके अंदर क्या आपका कट ऑफ जाने वाली है। मैंने कट ऑफ बताई थी आपको। अगर जैसे यूजुअली होता क्या है कि जो SSC की जितनी वैकेंसी आती है उसका 10 टाइम्स या 15 टाइम्स वो कैंडिडेट को बुलाती है, तो मैंने उसके बेसिस पे एक 15 टाइम्स का बनाया था। अगर 15 गुना कैंडिडेट बुलाती है, ठीक है, या 10 गुना बुलाती है तो क्या होगा। हमने नॉर्मलाइज स्कोर आपसे बताया था कि यूआर की जो जाएगी यानी जनरल की जाएगी वो 115 जाएगी, और जनरल की गई कितनी है 114 दशमलव कुछ, यानी एक नंबर का भी फर्क नहीं आ रहा है। थोड़ा बहुत ओबीसी के साथ खेल हुआ है, ठीक है, लेकिन अगर आप ईडब्ल्यूएस का देखेंगे, ईडब्ल्यूएस का तकरीबन 102 गया है और यहाँ पे 98 मैंने बताया था, ये 82 है और ये 75 है। ये देखिए मैंने जो प्रेडिक्शन किया था मैं वो बता रहा हूं, ठीक है। अगर ये प्रेडिक्शन आपने देख लिया है, मैं लिंक डलवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाकर के पूरा देख लीजिएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि मेंस के ऊपर अपना क्या प्रेडिक्शन है, उस बात को ध्यान से सारे बच्चे देखेंगे और सुनेंगे, ठीक है। देखिए जी, मेंस के ऊपर जो अपना करने वाले हैं उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अटकलें लगा रहे हैं कि सर क्या होगा कैसे होगा, ठीक है। यूआर का तो बिल्कुल परफेक्ट था, ठीक है। अब बच्चे सुनो, मैंने देखो ये प्रेडिक्शन किया था, जरा गौर से आप सभी लोग देखिएगा मेरे भाई। मैंने जो प्रेडिक्शन किया था वो प्रेडिक्शन ये किया था, यूआर का मैंने 115 किया था, ओबीसी का 105 किया था, ईडब्ल्यूएस का 98 किया था, एससी का 82 और एसटी का मैंने 75 लगाया था, ठीक है। और ईएसएम का 50 मैंने ये प्रेडिक्शन किया था। और देखिए जो SSC ने दिया है, SSC ने यही चीज़ दिया हुआ है कि ये जो आपका यूआर है वो 114, देखिए ओबीसी 114 गया है, है ना। उसके अलावा अगर आप देखेंगे ईएसएम 40 है, ठीक है। और अपन ने कितना डिस्कस किया था, 50 डिस्कस किया था। उसके बाद बच्चे अगर आप यहाँ पे ये देखो एससी और एसटी की, एससी और एसटी, एससी 89 है और एसटी 77 है। और जो मैंने बताया था देखिए एससी का क्या है 82 है और एसटी का कितना 75, मतलब अपना जो प्रेडिक्शन गया था ऑलमोस्ट उतना ही गया था जितना आपको बताया गया था। तो मुझे लग रहा है ये दिखाने के बाद आप लोगों को अभी यकीन होने वाला है कि जो मैं अभी बताने वाला हूं उसी के आसपास आपका रहने वाला है, उससे ऊपर नहीं जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। खैर ये मैं बहुत भरोसे के साथ मतलब बोल तो रहा हूं, लेकिन अब SSC के ऊपर है, कुछ फ्लैक्चुएशन हो सकता है, तो मेरी हर बात ध्यान से सुनिएगा, है ना, कि उसके लिए बाद में आप ये मत कहना। जब बच्चे यहाँ पे देखो आप, ये हो गया। अब आते हैं भाई इस पे, पहले तो हम समझ लेते हैं कि क्या मॉड्यूल है। यानी आपको पता है कि हर बार क्या होता था, 700 के ऊपर आपकी बनती थी मेरिट, लेकिन इस बार आपको 390 में, मतलब आप कितना ले आओ भाई 390 में आप कितना लेकर के आ जाओ कि आपको कोई पोस्ट मिल जाएगी। तो सबसे पहले सबको पता है session वन होगा, session टू होगा, ठीक है। अब इसमें क्या है कि सेक्शन वाइज डिवाइड है और यहाँ पे आप देखिए एक रीजनिंग आने वाली है, साथ में आपका जनरल इंटेलिजेंस आने वाला है, यानी मैथ्स सॉरी मैथ्स आने वाला है और रीजनिंग आने वाली है। ये आपके थर्टी थर्टी क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का होने वाला है, ठीक है। इसके अंदर एक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का होने वाला, नाइन्टी मार्क्स ये हो गए आपका, नाइन्टी मार्क्स ये हो गया। अब देखिए इंग्लिश की बात अगर कर लें तो इंग्लिश में भी आपको पता है भाई फोर्टी फाइव आने वाले हैं, इसमें ट्वेंटी फाइव आने वाले हैं। ये सारे बच्चों को खैर बात क्लियर है, ये तीन हो गया, इसका तीन हो गया, है ना। अब मुद्दा क्या है बच्चे, एक चीज़ समझना आप लोग यहाँ पे, ये अपना देखना, आते हैं यहाँ पे। सबसे पहले वैकेंसी को थोड़ा सा कंपेयर करते हैं। अगर मैं सीजीएल 2020 की बात करता हूँ और मैं यहाँ पे सीजीएल 2021 की बात करता हूँ, यहाँ पे जरा देखिए आपकी पोस्ट है, है ना। इंस्पेक्टर पोस्ट जो होती है वो छियालीस सौ ग्रेड पे होती है, सब इंस्पेक्टर होती है बयालीस सौ ग्रेड पे, ऑडिटर होती है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे, और ये आपका जो है एसआई और टीए ये चौबीस है, ठीक है। अब यहाँ पे डबल ए ओ जे एस ओ का लिखा हुआ है, तो ये छियालीस सौ ग्रेड पे अगर अपन देखेंगे तो जो सीजीएल 2020 में वैकेंसी आई थी वो आई थी 2870, और अगर आप यहाँ पे देखोगे सीजीएल 2021 में यही था आ, 2025, एसआई के लिए आई थी 445 मात्र और 360 आपका आया था SSC मतलब ये सीजीएल 2021 में 360 आया था। ये सब इंस्पेक्टर के पोस्ट के लिए बता रहा हूं मैं आपको। ऑडिटर के लिए आप देखोगे तो ऑडिटर के लिए मतलब सीजीएल 2020 में 1422 था और 21 में 2433 था। उसी तरीके से इनका देखोगे तो 1647 और ये था, मतलब टोटल वैकेंसी आप देखोगे 20 में जो आई थी वो आई थी 7035 और ये जो 21 में आई थी वो आई थी 7686, बस इतनी वैकेंसी थी आपकी, ठीक है। अब लेकिन अगर इसी को आप यहाँ देखोगे सीजीएल 2022, सीजीएल 2022 में अगर आप देखोगे मतलब जमीन आसमान का फर्क है। तो मतलब ये आप सभी लोग के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ से आप अपनी रैंक बनाने की और अपनी सफलता को सुनिश्चित करने की। तो अगर मैं बात करता हूँ आपसे, ये जो छियालीस सौ और बयालीस सौ ग्रेड की आपकी जॉब है, यानी इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर की, इसके लिए 6718 है टोटल मिलाकर के वैकेंसी। और अगर 2400 और 2800 ग्रेड की मैं बात करूँ तो इसमें टोटल है 30,691, तो ये बनते हैं टोटल 37,409। ये रही बात आप लोगों के वैकेंसी की, ठीक है। अब सुनिएगा मेरी बात, अब बात आती है, पहले तो हम एनालिसिस करेंगे आपका सीजीएल 2020 का फाइनल जो कट ऑफ आया था, इसी के बेसिस पे हम लोग नेक्स्ट वाला जो कट ऑफ है क्या सेफ स्कोर हो सकता है उसको हम लोग यहाँ पे डिसाइड करने वाले हैं, ठीक है। देखो भाई, अब अगर मैं यहाँ बात करूं, ये आपका है छियालीस सौ ग्रेड, ये है बयालीस सौ ग्रेड, ये है अट्ठाईस सौ और ये है चौबीस सौ ग्रेड की, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो ये जेएसओ की है और डबल एओ की है। छियालीस सौ ग्रेड पे आप देखोगे जो CGL 2020 का जब फाइनल कट ऑफ आया था उनका गया था 550, क्योंकि पहले आपको पता होना चाहिए टोटल 700 का होता था, ठीक है, अब होगा 390 का, है ना। इसी के हिसाब से हम लोग इसको कैलकुलेट करके मैंने इसको एनालाइज किया है, ठीक है, इसी बेसिस पे आप समझना इस बात को। तो इसकी गई थी 550, ये जो 4200 ग्रेड की थी इसकी गई थी 560 कट ऑफ, मैं आपको यूआर यानी जनरल की बता रहा हूँ। और 2800 पे गई थी 532 और 2400 पे गई थी 526, ठीक है। उसी हिसाब से अगर ओबीसी की देखेंगे तो ओबीसी के लिए गई थी 530 यानी 4600 ग्रेड पे, 4200 ग्रेड पे गई थी 541 और 520 इसकी गई थी और ओबीसी की 517। अगर आप ईडब्ल्यूएस का देखोगे ये 532 था, 547, 522 और ये 500, और एससी एसटी की आपकी वो गई है, ठीक है। अब अगर पहले अगर आप ये देखो कि अगर टोटल हमारा 700 का होता था, अब देखिए पिछली बार आप लोगों ने मैथ्स को लेकर के, ठीक है, मेरी मैथ्स वैसे अच्छी नहीं है, मैं आपको पहले बता देता हूँ, अगर मुझसे कैलकुलेशन में थोड़ा इधर उधर होता है तो आप उसको थोड़ा मैनेज कर लेना, हर बात मेरी ध्यान से सुनना, ठीक है। अगर बच्चे हम 700 पे बात करें तो तकरीबन तकरीबन 550 साढ़े अठहत्तर परसेंट के आसपास बनता है, ठीक है। अच्छा जी, अगर उसी तरीके से हम इसका कैलकुलेशन करें जो हमारा आने वाला है, यानी फाइनल कट ऑफ यानी जो 22 का बनने वाला है वो कैसे बन सकता है। अगर देखिए इसके हिसाब से हम देखें, देखिए पेपर का लेवल क्या होगा, मतलब हमेशा से देखा आ रहा है पेपर का लेवल जो होता है वो इजी टू मॉडरेट होता है। देखिए अगर हम डिफ़िकल्ट लेवल बोलें तो ये बहुत कम ही बार हुआ, 2017 के पेपर मतलब ठीक ठाक आए थे, अदरवाइज़ ऐसा कोई पेपर देखने को मिला नहीं था कि जिसके अंदर मतलब बहुत ऐसा आ जाए क्वेश्चन जो आप लोगों से बन नहीं रहे हैं। अभी रिसेंटली SSC ने एक लिंक जो है जनरेट किया हुआ है, वो लिंक एक्चुअली ओपन नहीं हो रहा है, जिस पे आप देख सकते हो कि इस बार का पैटर्न किस तरीके से आने वाला है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर मेंशन की गई है, ठीक। खैर अब यहाँ पे अगर इसके हिसाब से देखा जाए कि भाई पहले ये जो हमारा 2020 का फाइनल कट ऑफ बना है वो 700 में बना हुआ है। अगर 700 का तकरीबन तकरीबन अगर हम साढ़े अठहत्तर परसेंट यही आई थिंक होगा, ठीक है। आप देखना ये 550 आया था किसका आपका 4600 ग्रेड पे जनरल का। अगर इसी हिसाब से पूरा आप कैलकुलेशन देखोगे तो ये जो आपका बनेगा यू आर का, ठीक है, यानी 4600 ग्रेड की अगर मैं बात करूं या 4200 ग्रेड तक की मैं अगर बात करूं आप लोगों से, तो ये तकरीबन तकरीबन जाएगा 315, यानी मैं बात कर रहा हूं 390 में। अगर आप ये जानना चाहते हो कि आपके लिए कितना सेफ स्कोर हो सकता है कि अगर आप इतने इतने ले आओ, ठीक है, तो आप सेफ जोन में रहोगे, ठीक है, तो 315 मेरा ये अपना मानना है, ठीक है, आपको इसके भरोसे नहीं रहना है, आप एक बार आइडिया ले लो और फिर उसके हिसाब से अपनी तैयारी करो कि हाँ यार इससे ज़्यादा तो कम से कम हमारा होना चाहिए। अगर पिछला जिस तरीके से पेपर बना, ठीक है, पेपर का जो लेवल था, maths, English, reasoning, GK, GS, सारी चीज़ों का जो लेवल था, उस हिसाब से अगर आने वाला एग्ज़ाम हमारा लेता है, क्योंकि देखो लेवल में ज़्यादा कुछ आपको खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। और दूसरी बात, सिलेबस में कोई ऐसा खास बदलाव नहीं है, पैटर्न का चेंज आया हुआ है, तो अगर आप उसके ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हो तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 315 उसके बाद अगर मैं 2400 2800 ग्रेड की इनकी बात करता हूं तो तकरीबन तकरीबन 280 जाएगा। उसी तरीके से अगर आप बात करो यहाँ पे ओबीसी के लिए 300 और 265 यानी 2400 जो 2800 ग्रेड वाली बात कर रहा हूँ मैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 260 और यहाँ पे देखेंगे 302 आएगा इस ग्रेड के लिए। और एससी के लिए देखिए 225 और एसटी के लिए 210, 260 और 250, यानी ये आपकी इस ग्रेड की है। अगर इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की अगर बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखिएगा 325, सीएसएस 300 और एमईए के लिए क्या है 345 और उसी तरीके से ये ओबीसी के लिए है, ठीक है। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं इनके लिए ईडब्ल्यूएस के लिए है। ये मेरा, मैं फिर से बोल रहा हूँ बच्चे, ये मेरा अपना खुद का प्रेडिक्शन है जो पिछले जो पिछले एग्ज़ाम का फाइनल कट ऑफ दिया गया था उसके बेसिस पे ये मैंने कट ऑफ डिसाइड किया है। और जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, इसके पहले जो मैंने कट ऑफ आप लोग को बताई थी यानी 115 मैंने यूआर के लिए बताई थी और आपने देखा कि यहाँ पे जो SSC का आया है उसने 114 तकरीबन दिया है। तो अगर आपको इस एनालिसिस के ऊपर अगर भरोसा है, ठीक है, अगर लमसम इतनी चीज़ें आपको लगता है कि जा सकती हैं, तो आप अपना सेफ स्कोर लगभग लगभग ये मान करके चल सकते हैं और इसी के इर्द गिर्द आपका आएगा, बहुत ज़्यादा आपको ह्यूज डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। So thank you so much everyone. अगर आपका कोई क्वेरी होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर उसके ऊपर कोई वीडियो चाहिए आपको डिटेल में चाहिए, आप इन डिटेल अगर कुछ भी चाहते हो जानना तो आप बताइएगा, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। So thank you so much everyone.